डियर स्टूडेंट, तो कैसे हैं आप सभी? आप लोग का प्रिपरेशन अच्छा चल रहा होगा। मैं आशीष आज आप लोगों के लिए जो है control system का ये वीडियो सीरीज लेकर के आया हूँ। इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, आपको बहुत सारे कॉन्सेप्ट जो है ना कुछ अलग मिलेंगे और कुछ सीखने को मिलेगा, ठीक है। चलो, तो आज हम लोग जो पढ़ रहे थे सर, हमारा टॉपिक है सिग्नल फ्लो ग्राफ। हम लोग क्या पढ़ रहे थे सर? सिग्नल फ्लो ग्राफ पढ़ रहे थे, एसएफजी जिसको बोला जाता है। क्या बोला जाता है? एसएफजी, ठीक है। कभी-कभी शॉर्ट नाम कहीं पे देख सुनोगे ना, बहुत सारे स्टूडेंट शॉर्ट नेम ही लेते हैं हर जगह। मैं खुद कंफ्यूज रहता हूँ कैसा क्यों करते हैं, लेकिन उनका आदत है, करेंगे ही, ठीक है। आप परेशान नहीं होना, ठीक है। चलो, क्या करेंगे वो, उनका आदत है, वो आपको परेशान करेंगे, ठीक है, आप होना नहीं। लेकिन चलिए, क्या पढ़ रहा है सर? एसएफजी। तो Microprocessor का वीडियो आप लोग को अच्छा लग रहा होगा, देखो उसको, सब्सक्राइब करो चैनल को, लाइक करो, ठीक है। चलिए, तो हम लोग जो है ना एसएफजी कौन से टॉपिक के अंदर पढ़ रहे हैं सर? हम लोग control system का पार्ट है, यानी कि पढ़ रहे हैं अभी हम लोग control system. चलिए हम लोग टॉपिक के ऊपर आते हैं सर, बहुत सारी बातें हो गई अभी तक। तो Mason's Gain Formula का ज़रूरत क्यों पड़ा सबसे पहले? तो देखो, ये एक साइंटिस्ट का नाम है, इनका नाम था, ये अपने नाम पे एक फार्मूला बना दिया। पहले ऐसे ही ना होता था, ये लोग अगर नहीं रहते तो शायद हम लोग जो है ना, लेकिन एक और चीज़ है, ये लोग नहीं रहते तो शायद इतना डेवलप भी नहीं होता। धीरे धीरे चीज़ें तो बढ़ ही रही है ना, इनका बहुत बड़ा योगदान है इन सारे लोगों का। चलो, तो Mason's Gain Formula का काम क्यों पड़ा सर? देखो, हम लोग जो है ना, क्या होता है कि सिस्टम का overall transfer function find out करने के लिए हम लोग इसका यूज करते हैं, ठीक है। इससे क्या करते हैं हम लोग सर, ओवरऑल ट्रांसफर फंक्शन हम लोग किसी भी सिस्टम का फाइंड आउट कर सकते हैं, यानी कि गेन बोल सकते हैं एक तरह से, ठीक है। सिस्टम का गेन निकालने के लिए फार्मूला यूज में आता है। अब बात ये आती है कि सर जब हम लोग ऑलरेडी ब्लॉक डायग्राम से पढ़ ही रहे थे तो इसका जरूरत क्यों पड़ा? तो सर एसएफजी का जो यूज करके होगा ना, सिग्नल फ्लो ग्राफ का यूज करके हमारा क्या होगा सर, इसका मतलब गेन निकालना मेरे लिए आसान होगा, ठीक है। समझ सकते हो कि आपके पास दो रास्ते हैं, दो रास्ते हैं जाने के लिए, ठीक है, दो रास्ते हैं। एक रास्ते पे क्या कि स्मूथ है, एकदम पूरा चिकना रास्ता है, एकदम बना हुआ रोड है, नया रोड बना हुआ है, न्यू कंस्ट्रक्शन किया हुआ रोड है, ठीक है। देखो गलत स्पेलिंग नहीं है, कोई दिक्कत नहीं। एक क्या है कि टूटा फूटा रोड है, ठीक है, ब्रेकर ज़्यादा है, तो किस रास्ते से जाना पसंद करोगे आप? न्यू वाले रोड से। वैसे ही क्या है कि हमारे लिए ईजी कौन सा होगा? Mason's Gain Formula। चलो अब हम लोग देखते हैं कि इसमें हम लोग को क्या क्या पढ़ना है। सबसे पहले लिखोगे इसमें कि सर हम लोग क्या करते हैं इससे, the overall transfer function of system is given as. अब बात ये निकल के आती है कि सर ओवरऑल ट्रांसफर फंक्शन हम लोग कैसे निकालते हैं वो देखो। ओवरऑल ट्रांसफर फंक्शन निकालने का फॉर्मूला है summation T equal to T equal to T equal to K का वैल्यू वन से लेकर के कहाँ तक, एन तक, कैपिटल एन तक, P K delta K by delta, ठीक है, ठीक है। ये हमारा होता है सर Mason's Gain Formula का एक्सप्रेशन, ठीक है। चलो यहाँ तक सही है। अब बात निकल के आती है कि सर पी के क्या होता है। पी के कोई पी के मूवी वाला पी के नहीं है, इसका मीनिंग कुछ और है, ठीक है। डेल्टा के हम लोग यहाँ पे कुछ अलग है, देखते हैं कि सर ये है क्या चीज़ है। चलो सबसे पहले देखते हैं सर पी के क्या है। देखो के जो होता है ना, के हमारा ये बताता है कि कितना फॉरवर्ड पाथ बनता है। के हमारा बताता है कि number of forward path, number of forward path, ठीक है। ये के बताएगा, के का वैल्यू जितना हो कित, कितना होगा सर, जितना नंबर ऑफ फॉरवर्ड पाथ होगा। क्लियर है, क्लियर है। चलो दूसरी चीज, दूसरी चीज कि सर यहाँ पे पी के क्या बताता है कि सर हमारा gain of, gain of K th forward path. अब बोलोगे सर के एथ का मतलब क्या है, तो देखो अगर मान लो के का वैल्यू वन ले रहे हो, यानी कि पहले फॉरवर्ड पाथ में कितना गेन आ रहा है, के का वैल्यू टू ले रहे हो यानी कि दूसरे फॉरवर्ड पाथ में गेन कितना आ रहा है, ठीक है। हम लोग पहले भी सीखे थे ना कि सर कैसे हम लोग गेन निकालते हैं फॉरवर्ड पाथ में, यानी कि सिंपल रास्ते में इनपुट से आउटपुट जाने में जितने भी गेन मिलते हैं सबको मल्टीप्लाई करते चलो भैया, सबको मल्टीप्लाई करते चलना है, सिंपल है, बहुत ही आसान है, बहुत अच्छी बात है। चलो अब चलो पीके के बारे में भी समझ गए। अब बात निकल के आती है कि सर हमारा डेल्टा क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये डेल्टा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ये भैया बहुत इंपॉर्टेंट भैया हैं ये। चलो अब इन, इनके बारे में कुछ पढ़ते हैं हम लोग। इनको लिखेंगे हम लोग सर वन माइनस वन माइनस, देखो क्या करेंगे, जितने हमारे लूप्स आएँगे उनके गेन को ऐड कर देना है। तो लिखो यहाँ पे sum of, sum of the gain of, sum of the gain of all individual loops, all individual loop, जितने इंडिविजुअल लूप आएँगे उनके गेन्स को ऐड कर देना है। चलो ये भी सही है सर। यहाँ माइनस है ना, उसके बाद देंगे प्लस, अल्टरनेट चलता है, प्लस माइनस प्लस, ये आपको हमेशा ध्यान रखना है, ठीक है। चलो नॉर्मली हम लोग दो लूप तक ही देखते हैं तो इसलिए ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ता, टीचर लोग लिखा के मिटा देता है, लेकिन आगे ध्यान में रखना है कि अगर तीन लूप आगे नॉन टचिंग तब क्या करोगे, ठीक है, मैं बताऊंगा आपको। यहाँ तक सही है कि सर हम लोग पहले क्या करेंगे कि सारे लूप के गेन को ऐड कर देंगे, फिर क्या करोगे सर, फिर हम लोग जो है ना यहाँ पे करेंगे sum of, gain product of sum of gain product of two non touching loop, two non touching loops. अब इसका मीनिंग क्या है सर, देखो मैं फिर से बता रहा हूँ। पहले आप लूप्स निकाल लोगे, कितने लूप्स बन रहे हैं, कितने लूप बन रहे हैं, ठीक है। पहले क्या करोगे, लूप बना लोगे। चलो सर आप बोलोगे कि मेरे पास पाँच लूप बने, ठीक है, पाँच लूप बने, इसमें से फिर क्या करोगे सर, इसमें से छांटोगे किसका, कौन कौन से दो लूप आपस में नॉन टचिंग है। मान लो हमारे पास एल वन एल टू दो नॉन टचिंग आ गया, एल थ्री एल फोर आपस में नॉन टचिंग है, L two L three non touching है, तो ये आप एक ग्रुप बनाओगे। फिर दो नॉन टचिंग लूप है ना, इनके गेन तो होंगे ना, हर एक लूप का तो अपना इंडिविजुअल गेन होगा ना सर, तो दो नॉन टचिंग लूप के गेन को आपस में कर दोगे प्रोडक्ट, ठीक है। उसके बाद जितने भी नॉन टचिंग लूप बनेंगे ना उसको कर दोगे ऐड। यही लिखा हुआ sum of gain product, gain का प्रोडक्ट क्या करोगे, सम करोगे, ठीक है। ये मैं आपको तुरंत बताऊंगा, बस थोड़ा सा वेट कर लो। चलो यहाँ तक ही टीचर लोग पढ़ा के छोड़ देता है, ठीक है, लेकिन इसके बाद भी होता है चीज़ें, इसके बाद भी चीज़ें होती हैं। क्या होती हैं देखो सर, कैसे लिखते हैं, प्लस माइनस प्लस, अब यहाँ देंगे माइनस, ठीक है। नॉर्मली आपको नॉन टचिंग लूप दो ही तक काम खत्म हो जाता है, लेकिन इसके बाद भी होती है, ठीक है, ठीक है। तो इसके बाद आएगा तो क्या लिखोगे, तो यहाँ पे लिखोगे sir sum of gain product of, gain product of three non touching, three non touching loops. बोलो यहाँ तक सही है कि नहीं है, बताइए। इसके बाद सर होगा तो क्या लिखिएगा, इसके बाद होगा तो सर प्लस कर देंगे, बताइए मजा आ रहा है ना, बिल्कुल सर। चलिए अब एक बार देखते हैं सर कैसे करेंगे। पहले दिखा प्लस, फिर दिखा हमको माइनस, फिर दिखा हमको प्लस, फिर दिखा हमको माइनस, फिर दिखा हमको प्लस, ठीक है। आपको जो है ना हमेशा टू नॉन टचिंग ही पढ़ाया जाता है, यही पूछा भी जाता है एग्जाम में, इसीलिए समझे। अगर तीन नॉन टचिंग पूछ देगा तो वहाँ कंफ्यूज नहीं आना है, होना है, अगर आ गया तो ठीक है, वहाँ बना लेना है, ठीक है। चलो सर अब बात निकल के आगे सर पी के डेल्टा तो बता दिए, लेकिन एक चीज़ आप छोड़ रहे हैं डेल्टा के के बारे में बताना। सर पी के डेल्टा, पी के और डेल्टा तो बता दिए, डेल्टा के क्या है सर? तो देखो ये भी बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है, डेल्टा के अपने आप में भी हीरो है, ठीक है। अब इसको देखो क्या है ये, कभी-कभी gate वाले तो ये इसी के साथ तो फंसाते हैं सभी को, gate वाले जो है ना डेल्टा के के साथ ही फंसाते हैं, सेमेस्टर वाले नहीं फंसा पाते, लेकिन gate वाले फंसाते हैं। चलो ठीक है, कैसे देखो डेल्टा के कैसे लिखेंगे सर, ये हमारा होता है सेम एज डेल्टा, मतलब इसका जो है ना एक्सप्रेशन सेम एज डेल्टा होगा। मैं सवाल कराऊंगा इसके ऊपर। After, after removing, removing those loops, those loops which touch, which touch The kth forward path, kth forward path. अब देखो भैया, अब आप फिर से फंस गए ना कि सर ये क्या लिख दिए, सब समझ में नहीं आ रहा है मेरे। देखो समझा रहा हूँ मैं आपको, धैर्य रखो थोड़ा सा। मेरे पढ़ाई में सिलेबस ख़त्म जल्दी नहीं होता है, वजह क्या है कि मैं बहुत धैर्य से पढ़ाता हूँ, क्योंकि बहुत ही आसान मतलब टेक्निक है पढ़ाने का कि बहुत धैर्य से पढ़ाओ, ठीक है। ऐसा नहीं कि आए धड़ाधड़ बस आए शुरू हो गए, आए बस भैया ये होता है फॉरवर्ड पाथ ये होता है, बैकवर्ड पाथ ये होता है, फीडबैक पाथ ये होता है, गेन ये होता है, ये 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 मैं पढ़ा दिया, बस पढ़ा दिया पूरा एकदम, बस आप देख रहे हो देख रहे हो, बहुत अच्छा टीचर है, बहुत बड़ा टीचर है, बस देख रहे हो, ऐसे थोड़ी चलने वाला है, ठीक है। हम लोग यही सोचे कि इंजीनियरिंग को बहुत ही आसान बना देना है, इंजीनियरिंग को बहुत ही आसान बना देना है अपने आप में, ठीक है। यानी कि दो पेपर डबल ई और इसी, डबल ई में ट्रिपल ई भी आ जाता है, ये दो पेपर में बच्चों को Bihar में कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। हमारा एम यही है कि इन दो पेपर में Bihar में बच्चों को कोई भी दिक्कत नहीं होती। जितना मेरे को पता उतना मैं आप लोग को बताने के लिए तैयार हूँ, बस आप लोग सपोर्ट करो, बस आप लोग सपोर्ट करो। फोर्थ ईयर आते आते इतना जरूर हो जाएगा कि आपको जो है ना कोई भी पेपर में बेसिक आपको कोई पकड़ने वाला नहीं है। अब बोलोगे सर बेसिक की बातें क्यों करते हो, तो बेसिक ही सब चीज़ होता होता है। आगे की चीज़ें आपके ऊपर डिपेंड करती है कि आप कितना प्रैक्टिस करते हो, कितना आपका दिमाग तेज चलता है। ये चीज़ें मैं तैयार करने के लिए आपके साथ चलने के लिए तैयार हूँ, ठीक है। चलो सर यहाँ तक हो गया बातें हमारी। अब देखो डेल्टा के क्या बोला कि same as delta after removing those loops which touch the case forward path. यानी कि अगर डेल्टा वन लिख रहे हो ना तो सर हमारा के का वैल्यू वन वाले फॉरवर्ड पाथ में जितना लूप बनेगा ना उसको जीरो ले लेना है, उसको जीरो ले लेना है, उसके बाद सेम फार्मूला डेल्टा का अप्लाई कर देना है। बस यही हमारा रूल है। मैं इसके बारे में बातें कर दूंगा, ठीक है, मैं इसके बारे में बातें करूंगा डेल्टा वन डेल्टा टू के बारे में, ठीक है। चलो चलो ठीक है, यहाँ तक बस आप एक मतलब छोटा सा रिक्वेस्ट है कि फार्मूला को याद कर लो। सेमेस्टर में पूछा जाता है, पूछा जाता है कि what is Mason's gain formula, write the expression of Mason's gain formula, ठीक है, या फिर लिख देगा कि सिंपली Mason's Gain Formula, तो वहाँ आप कंफ्यूज नहीं करोगे, ठीक है, वहाँ तो आप हीरो बन के आओगे, कभी भी जीरो नहीं बनना है, ठीक है। चलो आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट सोचा गया है कि मैं ये सोच रहा हूँ कि अगर चार पेपर मेरा पूरा डिलीवर हो जाता है, Digital Electronics, ठीक है, control system, microprocessor, analogue electronics, तो बताओ आप हीरो हो कि नहीं हो। यानी कि मैं बेसिक इलेक्ट्रिकल तो ऑलरेडी पढ़ा ही हूँ, ठीक है, बताओ। यानी कि आप एक बार शेयर करो चैनल को, सब्सक्राइब करो, लाइक करो, दोस्तों को बताओ, जितने से जितने ज़्यादा स्टूडेंट होंगे मेरे लिए अच्छा है कि मेरे को मोटिवेशन मिलता है कि चलो मेरा वीडियो भी रैंक कर रहा है, मेरे भी वीडियो बच्चे देख रहे हैं। ये एक मोटिवेशन मतलब है बस, और कुछ भी नहीं है हमारे लिए, ठीक है। हर चीज़ प्रॉफिट ओरिएंटेड नहीं होता लाइफ में, ये बात हमेशा आप भी अपने लाइफ में याद रखना मेरी बातें कि हर चीज़ें प्रॉफिट ओरिएंटेड नहीं होनी चाहिए, होनी भी नहीं चाहिए, होती भी नहीं है।
ठीक है। चलो, हर चीज़ पैसे के लिए नहीं करना चाहिए इंसान को, ठीक है। मैं, मेरी बात हमेशा याद रखना कि जीवन में जब भी आपको कोई मिले, आपको आपकी ज़रूरत जो फील करे उसको ज़रूर मदद करनी चाहिए, जितना मैं हो जैसे हो बस कर दो, भगवान है देखने के लिए। चलो, ये जीवन है, हेल्प करने से इंसान कभी छोटा नहीं होता है, बड़ा ही होता है, ठीक है। और वह एहसान नहीं है, वो एक तरह से मतलब शायद हो सकता है कि भगवान आपको ही बनाए है उस चीज़ के लिए कि उस इंसान को आप हेल्प कर पाओ, ठीक है। तो इसमें इस सब चीज़ों में कभी हटना नहीं चाहिए पीछे। चलो, बहुत बातें हो जा रही है ना आजकल, ठीक है, कोई बात नहीं है। अब भी बोलोगे कि सर हमको लोगों को ज़्यादा ही पका देते हैं, लेकिन सवाल तो लिख ही रहे ना, आपका तो काम कर रहे हैं हम, बोलो आपका तो काम कर ही रहे हैं हम। तो बोलोगे सर काम कर रहे हो लेकिन पका भी रहे हो <laughs> कोई बात नहीं है, ये बोल सकते हो। देखो माइनस प्लस का हमेशा ध्यान दोगे, ठीक है। यहाँ पे प्लस माइनस दिखाया कैसे रहेगा सर, हमारा सिग्नल का जो डायरेक्शन होगा यहीं पे आपको जी फाइव लिखा रहेगा या माइनस जी फाइव लिखा रहेगा, ठीक है। इस चीज़ को आप ध्यान रखोगे, ठीक है। चलिए अब हम लोग सॉल्व करते हैं। सबसे पहले क्या करोगे, सबसे पहले काम क्या करोगे, नंबर ऑफ फॉरवर्ड पाथ। तो देखो सर कितना बन रहा है, इनपुट से हमारा ये है, आउटपुट की तरफ बढ़े ये एक रास्ता मेरे को ये मिला, एक बना, एक रास्ता मेरे को ये भी मिल सकता है ना सर, बताओ इनपुट से आउटपुट जाने में। हाँ सर दो मिल गया, दो मिला, हम खुश हो गए सर, के का पहलू दो आ गया। यानी कि हम लोग ये बोले कि नंबर ऑफ फॉरवर्ड पाथ कितना बना सर, तो दो बना, ठीक है। के का वैल्यू दो नहीं बना, एन का वैल्यू दो बना, यानी कि हम लोग बोल सकते हैं के का value N equal to two, तो के का वैल्यू कितना हो गया वन और टू हो गया, ठीक है। चलो दूसरी चीज़ बताओ, गेन निकाल लो कि सर हमारा फॉरवर्ड पाथ में कितना गेन बन रहा है। तो हम लोग पहला पाथ ले रहे हैं सर, पहला फॉरवर्ड पाथ ले रहे हैं इसको, इसमें गेन कितना मिला सर बोलो, इसमें गेन कितना मिला, इसमें गेन मिला G one G two G three G four, यानी कि पी वन को दिखा दो sir, G one G two G three G four मिला गेन। चलो पी टू में हम लोग यहाँ से चले इस रास्ते से, फिर हम लोग यहाँ से आके इधर गए, पी टू में हमको गेन मिला sir G one G five और जी फोर। क्लियर है यहाँ तक, कोई दिक्कत है क्या आपको, कोई दिक्कत है नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं। दो चीज़ें हम लोगों ने फाइंड आउट कर ली, forward path, number of forward path, उसके बाद forward path gain find out कर लिया हम लोगों ने। हम लोगों ने क्या फाइंड आउट किया, फॉरवर्ड पाथ्स में कितने गेन बन रहे हैं, ठीक है। ये अप्रोच यही होना चाहिए कि एकदम बेसिक से सवाल को सॉल्व करो। तीसरा देखो सर, तीसरा क्या करोगे कि लूप्स के बारे में बात करते हैं, कितना लूप बन रहा है सर। एक लूप हमारा जी टू से यहाँ से चले हम लोग जी टू के होते हुए, फिर इस रास्ते से होते हुए आए ना, एक लूप बना ना, इसको ले लो एल वन, क्या लोगे सर, इस एल वन, एल वन का गेन क्या आ रहा है सर, एल वन में हमारा गेन आ रहा है sir minus G two into H one होगा ना, बोलो। अब लूप कौन बन रहा है सर, एक हमारा सेल्फ लूप यहाँ पे बन रहा है ना सर, माइनस एच टू बन रहा है कि नहीं बन रहा है, एक हमारा यहाँ पे सेल्फ लूप बन रहा है minus H three, L two ले लो sir minus H three, L three ले लो सर माइनस एच टू, ठीक है, कुछ भी ले लो आपके ऊपर है, कोई दिक्कत नहीं है, नाम अपने अनुसार लो, ठीक है। दो लूप, यही लूप बन रहा है ना हमारा। अब बोलोगे सर ये लूप जी फाइव होते हुए हम लोग देखो यहाँ से ऐसे जाएंगे तो ये हमारा नोड रिपीट कर जा रहा है ना, फिर हम लोग यहाँ से चले इस तरह से, फिर हमारा जो है ना अपोजिट हो जा रहा है, तो लूप हमारे पास तीन ही बना। चौथा फार्मूला में क्या चाहिए, देखो सर क्या क्या चाहिए वो देख लेते हैं फार्मूला में। मेरे को यहाँ पे चाहिए sum of the gain of all individual loops, individual loop निकालनी है, sum of gain product of two non touching loop, तो टू नॉन टचिंग लूप्स निकालते हैं। अब देखो नॉन टचिंग लूप्स का मतलब होता है कि सर दोनों नोड में, दोनों लूप्स में कोई कॉमन नोड नहीं होना चाहिए। अब एक बात बताओ, एल वन हम लोग क्या लिए हैं सर, एल वन ये वाला नोड है और ये एल टू हमारा ये है, एल वन एल टू में कोई, कोई कॉमन नोड है क्या? नहीं sir, L one L two non touching है, दोनों का गेन आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे ना, क्योंकि जरूरत पड़ने वाला है, तो हमारा आएगा G two H one H three, minus और माइनस प्लस हो जाएगा। चलो और नॉन टचिंग लूप कौन कौन सा बन रहा है, ये सेल्फ लूप और यहाँ पे सेल्फ लूप, दोनों का नोड आपस में कॉमन है क्या? नहीं सर कॉमन नहीं है, तो हमने हमारे पास बना एल टू एल थ्री, ये भी हमारा नॉन टचिंग लूप बना, इसका भी गेन आपस में मल्टीप्लाई होकर माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। चलो हमारा फार्मूला में जो चाहिए मेरे को मिल गया, मेरे को फार्मूला में जो चाहिए मेरे को मिल गया, चलो ठीक है सर, अच्छी बात है, मिल गया तो खुश हो जाइए, आप भी बोलोगे मैं भी खुश हो गया। चलो पांचवें नंबर पे क्या लिखेंगे सर, डेल्टा के फार्मूला में बैठा देते हैं सर, क्या है sir, one minus sum of all individual loop gains, तो लूप का गेन्स क्या है individual sir, minus G two H one minus H three minus H two लिखते हैं सर, यानी कि हम लोग लिख सकते हैं minus G two H one minus H three minus H two. चलो सर ब्रैकेट क्लोज कर दिए। उसके बाद क्या करना है, प्लस क्या करना है सर, देखो नेक्स्ट क्या लिखा हुआ है फॉर्मूला में, sum of gain product of two non touching loop. देखो थ्री नॉन टचिंग लूप तो बनने वाला नहीं है, थ्री, ठीक है, ठीक है, यानी कि हम लोग को क्या देखना है कि sir two non touching loops देखना है, क्या क्या बन रहा है sir two non touching loop में हमारा G two H one H three और एच थ्री एच टू, तो G two H one H three plus H three H two, ठीक है। डेल्टा यहाँ से हो जाएगा sir one plus G two H one plus H three plus H two H three plus H two, minus common ले लिए बाहर ना। देखो एनालॉग को भी सपोर्ट करो, बहुत अच्छा ही होने वाला है बिल्कुल ही।
मज़ा आ जाएगा, ठीक है। चलो अब बात करते हैं सर छठा नंबर डेल्टा के वाला, यानी कि के का वैल्यू वन लेते हैं, फॉरवर्ड पाथ वन। अब देखो फॉरवर्ड पाथ वन में हम लोग क्या लिखते हैं सर, फार्मूला हमारा सेम रहेगा ना, one minus one minus sum of all individual loop gains. लेकिन लेकिन देखो यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग पॉइंट मैं बता रहा हूँ, फॉरवर्ड पाथ वन ले रहे हो तो इसमें सारे लूप्स आ जा रहे हैं ना, बोलो हमारा जी टू एच वन भी लूप क्या फॉरवर्ड पाथ के रास्ते में आ जा रहा है, एच टू भी आ जा रहा है और एच थ्री भी आ रहा है। तो क्या बोल रहे हैं सर कि जितने भी लूप हमारे फॉरवर्ड पाथ के रास्ते में आए उसको कर देना है जीरो। देखो लिखा हुआ ना कि same as delta after removing those loops which are touch the kth forward path, kth forward path यानी कि हमारा पहला फॉरवर्ड पाथ में जितने भी लूप टच होंगे उसको हम लोग को रिमूव कर देना है सर, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे तो सारे लूप्स टच कर गए, किस में सर, पहले लूप, पहले फॉरवर्ड पाथ में, तो डेल्टा वन में हमारे सारे टच कर गए तो जीरो कर दो, नॉन टचिंग भी नहीं बनेगा, जीरो कर दो, यानी कि हमारा डेल्टा वन का वैल्यू बना वन। चलो बात करते हैं सर डेल्टा टू की। अब फॉरवर्ड पाथ सेकेंड हम लोग कहाँ से लिए हैं सर, जी वन से जी फाइव होते हुए फिर हम लोग जी फोर पे आए, यानी कि हमारा एक लूप जो एल वन है सर वो तो टच कर जा रहा है सर, देखो यहीं पे एल वन बन जा रहा है ना, एल वन हमारा टच कर जा रहा है, हमारा एल टू भी टच कर जा रहा है, लेकिन एल थ्री जो है ना सर यहाँ पे देखो हमारा तो रास्ता कहाँ से जी वन से जी फाइव होते हुए यहाँ से बाहर आ जा रहा है, एक एच टू वाला जो है ना नहीं टच कर रहा है, एच टू वाला टच नहीं कर रहा है सर, यही ना। तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं ना सर कि हमारा यहाँ पे वन माइनस माइनस अब एच थ्री, ठीक है, तो यहाँ पे हो जाएगा वन प्लस एच थ्री। हमारा पूरा फार्मूला में जो जो चाहिए हमको मिल गया, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं सर, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखो हम लोग क्या देखिए कि सर हमारा फार्मूला क्या है, P K delta K by delta. चलो देखते हैं सर, हम लोग यहाँ पे ट्रांसफर फंक्शन निकाल रहे हैं sir, summation equal K equal to one से लेकर टू तक P K delta K by delta लिख सकते हैं। ये हम लोग P one delta one plus P two delta two by delta लिख सकते हैं ना। पी वन का वैल्यू क्या है सर, पी वन देखो हमारा है G one G two G three G four, देखो पी वन हमारा वही ना है, G one G two G three G four. Delta one क्या है सर, डेल्टा वन का वैल्यू हमारा वन है, यहाँ पे देखो डेल्टा वन वन है, चलो delta one one plus P two का वैल्यू क्या है सर, जी वन जी फाइव और जी फोर। देखो यहाँ पे लोग डेल्टा टू हर जगह वन नहीं बैठाना है, देखो निकालना है, ये एकदम ट्रिक वाला सवाल है, इसीलिए मैं इसको लिया हूँ कि मैं इसमें दोनों पॉइंट कवर हो जा रहा है मेरा, अलग से डेल्टा टू वाला नहीं बताना। डेल्टा टू क्या है, one plus H three sir, क्या है वन प्लस एच थ्री है सर, वन प्लस एच थ्री कर दो, डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा डेल्टा, डेल्टा का वैल्यू क्या है sir, one plus G two H one plus H three plus H two plus H three H two plus G two H one H three. बोलो ये हमारा ट्रांसफ़र फंक्शन निकला कि नहीं सर? बोलिए ये ट्रांसफ़र फंक्शन हमारा निकला कि नहीं निकला सर? निकल गया ना सर। बोलो कितना, मतलब कि देखो इसमें मैं सारे कॉन्सेप्ट को कवर करने का कोशिश किया हूँ कि हमारा डेल्टा वाला कॉन्सेप्ट जो है ना, देखो एक्चुअल में क्या होता है ना कि मैक्सिमम सवाल में आप देखोगे ना कि सर यहाँ पे जो है बता रहा हूँ मैं, P one delta one plus P two delta two by delta, इसमें डेल्टा वन और डेल्टा टू का वैल्यू मैक्सिमम जगह में अगर नहीं समझ में आ रहा ना तो इसको वन ही ले लोगे। तो ऐसा नहीं कि वन होता है, मतलब क्या होता है ना, पहले जो सवाल फ्रेम होते थे ना, देखो पहले जो सवाल फ्रेम होते थे control system में, तो उसमें delta one and delta two का वैल्यू मैक्सिमम जगह वन ही आ जाता था, ठीक है। निकालना जरूरी है, नहीं निकालोगे तो गलत हो जाएगा, ठीक है। निकालना जरूरी है आज के समय में, क्योंकि आजकल पूछ लेता है। उसके बाद से एक हमारा एच एस का वैल्यू हमेशा वन लेता था, क्योंकि हमारा एनालिसिस थोड़ा ईजी हो जाता था। तो दो चीज़ पहले होता था। अब क्या करता है कि एरर वेरर निकालते हो ना, तो उसमें नॉन यूनिटी फीडबैक सिस्टम के लिए भी एरर पूछ लेता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ अब थोड़ा सा स्टैंडर्ड बढ़ाया है अपना, क्योंकि अभी सभी लोग पढ़ लेते हैं तो थोड़ा सा पेपर टफ बनाया जाता था कि जो है ना कट ऑफ हमारा क्या हो कि ज़्यादा हाई नहीं जाए, ठीक है। चलो चलो सर, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, मज़े में निकल गया हमारा। अब देखो सर, अब क्या करेंगे, अब क्या करेंगे सर, यहाँ तक तो सही है, मैं सवाल सॉल्व कर रहा हूँ। चलो एक और सवाल देता हूँ मैं आप लोगों के लिए। चलो मैं एक और सवाल देता हूँ आप लोगों के लिए। बिल्कुल सर, एक और सवाल दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है हमको। चलो यहाँ पे वैल्यू है फाइव, यहाँ पे एक्स टू, यहाँ पे एक्स वन, ये है जीरो पॉइंट फाइव, ये है हमारा सर जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। यहाँ पे बोला जा रहा है सर कि हमारा यहाँ पे क्या निकालो, गेन निकालो, गेन निकालो, गेन पूछा जा रहा है। बोलो आपका अप्रोच क्या होगा, आपका अप्रोच होगा क्या सर, ये बताइए। X two by X one निकालना है सर आपको, यहाँ पे X two by X one का वैल्यू निकालना है, डायरेक्ट पूछ दिया आपसे, गेन भी नहीं लिखा, तो कैसे सॉल्व करोगे? बोलोगे सर कि हम लिखेंगे पी वन का वैल्यू वन, एक ही फॉरवर्ड पाथ है सॉरी फाइव, एल वन का वैल्यू हमारा एक सेल्फ लूप यहाँ पे है, एक सेल्फ लूप बाहर में है, चलो ठीक है। डेल्टा निकालेंगे one minus non touching, non touching जो भी है फार्मूला लगाएंगे। क्या ये सही है क्या? नहीं सर, क्योंकि हम लोगों को जो है ना हमेशा ये बात ध्यान रखना है कि सर हम लोग जो है क्या करेंगे, हम लोग जब तक इनपुट नोड डिफाइन नहीं है तब तक हम लोग फॉरवर्ड पाथ कैसे लेंगे सर? बोलो ये इनपुट नोड है क्या? नहीं सर, यहाँ पे इनपुट और आउटपुट दोनों बन रहा है। सेल्फ लूप जैसे आया वो इनपुट नोड या आउटपुट नोड नहीं होगा, वहाँ पे दोनों कंडीशन फुलफिल होता है। बोलो सही बोल रहे हैं ना? चलो तब इसको कैसे करोगे सर? देखो हम लोग एक बात बताओ, हम लोग एक बात बताओ, यहाँ पे हम लोग सिंपली जो है अगर हमारे पास कोई सिग्नल है, ठीक, एक एक करके मैं ब्रेक करके बता रहा हूँ आपको, थोड़ा सा समझ में आए। देखो हमारे पास ये एक्स वन है, ये एक्स टू है, यहाँ फाइव है, तो एक्स टू का वैल्यू लिख सकते हैं सर फाइव एक्स वन, चलो ठीक है लिख सकते हो। यहाँ पे क्या किया हम लोग, यहाँ पे हम लोग लूप अगर यहाँ पे पॉइंट है, यहाँ पे सिग्नल आ रहा है zero point five X two, तो हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे एक्स टू का value zero point five X two, बोलो, लिख सकते हैं ना? एक मिनट रुको, देखो मेरा कहना है सर कि यहाँ पे मैं देखो मेरा कहना है कि हम लोग जो है ना यहाँ पे लगा रहे हैं सर सिग्नल फ्लो वाला मेथड। तो हमारा एक्स टू पे दो सिग्नल आ रहा है, एक आ रहा है फाइव एक्स वन प्लस एक सेल्फ लूप बन रहा है, किसके वजह से सर, एक्स टू के वजह से, zero point five x two, लिख सकते हैं ना? बोलो इसमें किसी को डाउट है क्या? यानी कि एक्स टू हमारा क्या हो जाएगा sir, one minus zero point five is equal to five x one, यानी कि हमारा x two by x one क्या हो जाएगा sir, five by zero point five, यानी कि हमारा हो जाएगा ये five by five into ten, यानी कि फाइव, सॉरी टेन, यानी कि x two by x one क्या निकल के आया सर, हमारा टेन निकल के आया। देखो ये सवाल gate का है, ठीक है। होता क्या ना कि वहाँ पे अगर आप लगाते हैं हमारा मैसन्स गेन भैया फार्मूला तो गलत कर बैठते हैं। ट्रांसफर फंक्शन हम लोग लिखते हैं अगर P one delta one by delta, चलो देखते हैं पी वन का वैल्यू हमारा है फाइव, एल वन का वैल्यू है जीरो पॉइंट फाइव, एल टू का वैल्यू ले लो जीरो पॉइंट फाइव, यानी कि हमारा दोनों लूप का गेन ले लो। डेल्टा कैसे लिखेंगे, one minus sum of all individual loop gain zero point five plus zero point five, दोनों नॉन टचिंग भी है, plus zero point five into zero point five, ठीक है। तो हमारा डेल्टा का कुछ ना कुछ वैल्यू आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो है ना आंसर गलत आ जाएगा, ठीक है। इसको आप फाइंड आउट कर सकते हो, एक बार करना, क्लियर है। चलो यानी कि ये एक टाइप का सवाल हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं सर कि नेक्स्ट हम लोग कैसे करेंगे। तो यहाँ पे एक पॉइंट बना के लिख सकते हो, यहाँ पे एक पॉइंट बना के लिख सकते हो कि अगर हम लोग देखो नोट करके लिख लो, मैं नेक्स्ट स्लाइड में लिख देता हूँ, नोट करके लिख लो, पढ़ाई रहे तो अच्छे से ही पढ़े ना। अगर हम लोग if a signal flow graph has the self loop at the starting node, at the starting node, then we can remove this self loop, it does not affect the gain, यानी कि ट्रांसफर फंक्शन ऑफ एसएफजी। अब देखो इसका मीनिंग क्या है सर, एक सवाल लेते हैं, सेम सवाल लेते हैं, सेम सवाल लेते हैं, बिल्कुल सेम लेंगे सर। एक्स वन है, ये फाइव है, ये एक्स टू है, यहाँ हमारा जीरो पॉइंट फाइव है, ठीक है। चलो अब बोला है कि सर सेम सवाल लो, एक्स टू क्या लिख सकते हो sir, five x one plus zero point five x two, यानी कि हमारा भाई sir x two by x one क्या आएगा सर, टेन ही आएगा। यानी कि हमारा अगर सेल्फ लूप हटा दिए इनपुट साइड से, सेल्फ लूप अब अगर हटा दिए इनपुट साइड से, उसके बाद भी हमारा क्या होगा सर, उसके बाद भी जो है हमारा गेन चेंज नहीं करेगा। यही कहने का मीनिंग था हमारा सर, यही मेरा कहने का मीनिंग था। समझ में आया, ये समझ में आ गया? चलो चलो अच्छी बात है। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं एक और सवाल की तरफ, ठीक है, एक और सवाल की तरफ बढ़ते हैं।
अब इसको कैसे सॉल्व करोगे? देखो इनपुट नोड को आप डिफाइन नहीं कर सकते हो, आउटपुट नोड को तो आप डिफाइन कर सकते हो गेन वन से एक्सटेंड करके। ये चीज़ मैं बताया नहीं ना, मैं बताता हूँ रुको। ये एक्स टू है, ये एक्स वन है, ये हमारा फाइव है, ठीक है। यहाँ पे पूछ देगा सर कि हमारा बताओ X one by X two क्या होगा, कैसे निकालोगे? चलो सॉल्व करते हैं। एक एक्स वन को क्या लिख सकते हैं सर, फाइव एक्स टू लिख सकते हैं ना, five X two, X one by X two easily हमारा फाइव आ जाएगा। बोलो सिग्नल वाला मेथड, यहाँ पे हमारा एक्स वन नोड के ऊपर एक ही सिग्नल आ रहा है जिसका गेन फाइव है, कहाँ से आ रहा है? एक्स टू से। हम लोग ये पढ़े हैं ना सर, पहले ही पढ़े ना, ये फाइव है, ये एक्स टू है, ये एक्स वन है, X one equal to five X two, बोलो ये पढ़े ना पहले ही। तो ये हमारा एक कंप्लीट हो गया सर एस एफ जी, ठीक है। मैं सवाल प्रैक्टिस कराऊंगा और भी, और सवाल करा दूँ क्या? चलो कराते हैं फिर, चलो कर, करते हैं एक दो और सवाल, मर्जी है तो, या फिर खुद से करोगे। चलो मैं आपके लिए सवाल लिख दे रहा हूँ। आपके पास कोई है ना signal flow graph of a system is given to transfer function, given to transfer function ys by vs for this system is, ठीक है। चलो देखो इसको सॉल्व करके आप लोग बताओगे कमेंट करके कि कैसा हुआ, मतलब बना या नहीं बना, ठीक है। नहीं बना तो मैं बता दूंगा आपको, ठीक है। चलो ये आप खुद से सॉल्व करोगे, ये आपका होमवर्क है, ये आउटपुट वाई एस है, ये इनपुट क्या है सर, वी एस है, यानी कि ट्रांसफर फंक्शन लिखना है sir Y S by V S का, गेन वन है। देखो बहुत इंटरेस्टिंग सवाल है ये, मज़ा आ जाएगा बनाओगे तो, मैं बोल रहा हूँ बिल्कुल ही मज़ा आ जाएगा, मज़ा आने वाला है आपको। चलो ठीक है सर, तो इसको आप सॉल्व करोगे, मैं आपका यहाँ पे आंसर भी लिख देता हूँ। चलो मैं आंसर लिख देता हूँ, कितने लोग आए यस और नो कमेंट करके बताओगे, एक बार कमेंट वमेंट करो आप लोग, थोड़ा सा बताओ कि हाँ सर अच्छा लग रहा है पढ़ के, तो थोड़ा फ्लो बनेगा मेरा भी। चलो ठीक है, तो ये हमारा कंप्लीट हो गया एस एफ जी। अब हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास है सेंसिटिविटी के बारे में। हम लोग पढ़ेंगे कि सर एडवांटेज क्या है नेगेटिव फीडबैक सिस्टम का, डिसएडवांटेज क्या है, ठीक है, क्लियरली पढ़ेंगे हम लोग, और मैथ्स से उसका एक्सप्लेनेशन भी करेंगे, जितना हो पाएगा उतना करेंगे हम लोग, ठीक है। उसके बाद हम लोग बहुत ही बेहतरीन टॉपिक पे आएंगे, रूट लोकस एनालिसिस, बहुत ही मज़ेदार टॉपिक है, ठीक है। हम लोग वहाँ पे रूट लोकस डायरेक्टली ड्रॉ करना नहीं सीखेंगे, पहले सीखेंगे कि सर रूट्स हमारे बेसिकली फॉलो कैसे करते हैं सर, अगर चेंज करेंगे तो क्या उनका कंडीशन बनेगा सर, ये सब चीज़ें हम लोग जो है ना रूट लोकस में पढ़ेंगे।
देखो मैं यहाँ पे चलो ठीक है, तो मैं इस वीडियो को मैं एंड कर रहा हूँ। आप लोग जो है ना मेरे टेलीग्राम चैनल पे आइए और फेसबुक पेज को भी थोड़ा लाइक कर दिया कीजिए, चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए। Thank you.